नितीज जी इधर पटना में बैठके विकास का गंगा बहा रहा है। उधर गाव में बिधायक जी लोगों के साथ वही जनता धक्का मुकी कर रही है जिसने 2015 में इने बिधानस्वा में भेजा था। इधर पटना में नितीज जी इवाओ के लिए रोजगार का पिटारा खोले हैं। उधर ग्रामीर छेत्रों में बिधायक जी लोगों को यही इवाद दुद्कार रहे हैं। किसी एक बिधायक का बात नहीं कर रहा हूँ, बलकि पिछले कुछ दिन से लगातार ऐसे वीडियो जोर मामले सामने आ रहे हैं। जिसमें बिधायक जी लोगों से छेत्र की आम जनता दुर्बयवार कर रही है। कई जगा ग्रामीर बिधायक जी को धमकी दे रहे हैं, सुनके अजीब लग रहा होगा। कि जिस बिधायक में बिधायकी का मतलब ही होता है, गुंड़ाई और ठिकेदारी का लाइसेंस मिला। उस बिधायक में कोई बिधायक जो कोई धमका दे ओ भी कोई आम आदमी है। अब सायद इवा समझ रहा है कि जिंदा बात का नारा लगा कि कुछ नहीं मिलने वाला है। अगर कुछ चाहिए तो सबसे पहले जन प्रतिमिद्यों को ठीक करना होगा। और अब हमें खुसी है कि बिहार का इवा जाग रहा है। आगे विडियो शुरू करने से पहले अपना परचे दे देता हूँ। नमस्कार मेरा नाम है मोहित कुमार सिंग और आप देख रहा हैं जनता जंसन। सबसे पहले बात कर लेते हैं भाजपा के संजे सारवगी जी की। संजे सारवगी साहब दर्भंगा बिधान सबस्रीट से भाजपा के बिधायक है। खबर है कि बिधायक जी दर्भंगा में किसी सडक सिला न्यास के कारिकरम में गय थे। वहां कुछ लोगों ने ये बोलकर विरोज करना शुरू कर दिया कि बिधायक जी केवल चुनाओं में ओट के लिए नौटंकी कर रहे हैं। वहां मत दताओं और बिधायक जी के समर्थकों के बीच धक्का मुक्की होने लगी। जिसके बाद बिधायक जी समय की नजाकत समझ कर बीना भासट दिये ही वहां से निकल गया। अब आते हैं दूसरे मामले पर, दूसरा मामला महनार के बिधायक उमेश कुछ वहाजी से जुड़ा हुआ है। उमेश जी जदियू की टिकट पर बिधायक है, वह पहली बार बिधायक बने और पहली बार में ही छेतर की जनता उनसे उब चुकी है। बिधायक जी छेतर भ्रमण पर थे कि अचानक से भीन ने उनके साथ दुर्बयवार करना सुरू कर दिया। वह भीन के बीच से समर्थकों के मदद से सुरक्षित बाहर निकल पाए। कहा जा रहा है कि भीन अब धीरे-धीरे हिंसक हो रही थी। लेकिन बिधायक जी उससे पहले ही वहां से निकल गया। अब आते हैं सक्रा बिधायक लाल बाबु राम पर। ऐसा नहीं है कि जनता का गुस्सा सिर्फ सत्ता धारी पक्ष के बिधायकों पर ही है। बलकि लोगों का गुस्सा सारे जन प्रतिनिद्यों पर बराबर है। लाल बाबु राम राम राजत के टिकट पर बिधायक चुने गया है। कहा जा रहा है कि बिदायक जी बाट गरस इलाके के दोरे पर गये थे, जहां भीड ने उन्हें धमकी देना सुरू कर दिया, भीड में से किसी ने भी कहा कि बिदायक जी को इसी बार के पानी में फेक देना चाहिए, ग्रामिडों का आरोब था कि चुनाव जितने के बाद पह कर लेते हैं अरवल जीले के कुर्था बिदायक सबाचेत्र के बिदायक सत्यदेव सिंग की, कुछ दिन पहले ही बिदायक जी का एक वीडियो वारेल हुआ था, जनता जंक्सन पर मैंने खुद उस वीडियो को दिखाया था, वीडियो में बिदायक जी को फजिहत के साथ ही एक इवा पबलिक सर्वेंट का मतलब बता रहा है, कहने का मतलब है कि पाटी चाहें जो भी हो, हर जगा से ऐसी खबरे आ रही है, अब जन परतिनिद्यों को भी समझना होगा कि समय बदल रहा है, और उसी के साथ इवा भी बदल रहा है, अब इवा चुनाओं में केवल ना नहीं लगा रहा है, बलकि अपने जन परतिनिद्यों से सवाल भी पूछ रहा है, अगर ऐसा ही होता रहा, तो ओ दिन दूर नहीं, जब बिहार में बिधायक जी लोगों को बिना काम किये ओट मांगने में भी डर लगेगा, और ऐसा होना भी चाहिए, कि अगर जन तो चैनल को सब्सक्राइब किजिए, मिलते हैं फिर बहुत अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद,